डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं class 9th के लिए सब्जेक्ट मैथ को पढ़ाना शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग पॉलिनोमियल चैप्टर पढ़ रहे हैं 9th class में NCERT बुक से, और उस पॉलिनोमियल में हम लोगों ने एक्सरसाइज 2.3 तक के क्वेश्चंस को 2.3 के थ्योरी को पढ़ा है। जैसे कि पिछले क्लास में हम लोग रिमाइंडर थ्योरम को पढ़े हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अगला एक्सरसाइज एक्सरसाइज 2.3 के क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। एक्सरसाइज 2.3 बुक NCERT। तो NCERT के बुक में अगर देखा जाए तो पहला क्वेश्चन में क्या लिखता है, क्वेश्चन है आपके पास बुक तो लिख लीजिए, देख लीजिए। फाइंड रिमाइंडर, रिमाइंडर निकालना है व्हेन गिवन है px का, लेट मान लेंगे उसको px, px का वैल्यू क्या दिया है तो x cube minus plus three x square plus three x plus one, ये px का वैल्यू दिया हुआ है। पहला बोल रहा है सवाल कि आपको डिवाइडेड करना है, divided by x plus one, ठीक है। तो जिससे डिवाइड करना होता है, इससे डिवाइड करना है तो इसको आप x प्लस वन बराबर जीरो कीजिए। तो x के जगह पे कितना आएगा, इधर प्लस में है उधर जाएगा तो माइनस में। तो अब क्या करना, x का वैल्यू जो आ गया, देखिए रिमाइंडर निकालना है ना, तो रिमाइंडर का यही तरीका है, px का वैल्यू जो दिया रहता है और जिससे डिवाइड किया जाता है उसका जीरो करना है। तो जैसा कि देख पा रहे होंगे x का वैल्यू हम लोग कितना निकाल दिए, x बराबर माइनस वन। अब क्या करना है, नाउ अब आप p और ब्रैकेट में जितना x का वैल्यू आया है उतना वैल्यू रख दीजिए। तो p हम लोगों का x की जगह पे माइनस वन आया तो p माइनस वन निकाल दीजिए। तो p माइनस वन कैसे निकालेंगे, तो जहाँ जहाँ x है इसमें वहाँ वहाँ आप क्या रख दीजिए, माइनस वन। तो x के जगह पे माइनस वन रखेंगे तो माइनस वन का cube plus three into minus one का square plus three into minus one, ये x है इसके जगह पे प्लस में वन। तो कुल मिलाकर इसका सॉल्यूशन कैसे होगा, आप देख पा रहे होंगे माइनस वन का क्यूब कितना होता है, माइनस वन, यानी कि अगर minus one into minus one into minus one जब कीजिएगा तो minus minus plus, plus minus minus, और वन वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन। तो टोटल मिलाकर माइनस वन का क्यूब कितना हो जाएगा, माइनस वन प्लस, अब माइनस वन का स्क्वायर कितना होगा, तो माइनस वन का स्क्वायर का मतलब minus one into minus one, और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस वन होता है ना। तो यहाँ हो जाएगा थ्री इंटू में वन, ठीक है।
तो थ्री इंटू वन का मतलब थ्री और प्लस प्लस माइनस सॉरी यहाँ पे minus three plus one, total मिला के यहाँ कितना हुआ, माइनस वन प्लस में थ्री माइनस में थ्री प्लस में वन, तो माइनस वन और प्लस वन कट गया, थ्री और माइनस थ्री कट गया, दोनों अपोजिट साइन था, तो पहला का आंसर कितना आ गया, जीरो। अब क्या बोल रहा है, सवाल यही है पी एक्स बराबर इतना ही सवाल है, लेकिन दूसरा सवाल अब हम लोग को यहाँ पे चेंज कर दिया कि अब की बार जो डिवाइडेड बाई करना है, अब की बार किससे डिवाइड करना है, तो x minus one by two से। तो हम क्या बोले, जिससे डिवाइड करना रहेगा आप उसको बराबर जीरो कीजिए, तो x minus one by two equal to zero कर दिए। अब यहाँ करने के बाद आप इसका वैल्यू निकाल लीजिए x का, तो x का वैल्यू कैसे निकालेंगे, इधर माइनस है उधर जाएगा तो प्लस वन बाई टू, ठीक है। तो x के जगह पे कितना आया, वन बाई टू, इसलिए नाउ अब क्या करना पड़ेगा, तो p one by two निकालना पड़ेगा, जितना x का वैल्यू आया है वो p one by two, तो p one by two किससे, तो सवाल से, पी एक्स का वैल्यू दिया है ना ये x का क्यू, तो हम लोगों का यहाँ पे वन बाई टू आया है, तो वन बाई टू का क्यू, ठीक है। यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री इंटू एक्स स्क्वायर ना, यानी कि वन बाई टू का स्क्वायर, फिर कितना प्लस थ्री एक्स, यानी कि प्लस थ्री एक्स, एक्स के जगह पे वन बाई टू और प्लस में कितना वन, तो देख पा रहे होंगे इसको वन बाई टू का क्यू कितना, तो वन का क्यू तो वन होता है और बाई टू का क्यू कितना आठ, प्लस वन का स्क्वायर कितना वन और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री बाई टू का स्क्वायर कितना, टू का स्क्वायर फोर, प्लस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री, यहाँ पे इंटीजर नहीं समझना, इंटू है, बाई टू प्लस वन को हम लोग लिखेंगे वन बाई वन। अब देखिए आप सबका एलसीएम ले लीजिए, एट फोर टू वन का एलसीएम होता है एट, एट से एट बार में कटेगा तो वन प्लस चार से दो बार में कटेगा दो को तीन से गुना करेंगे छः दो चौका आठ, चार तिहाई बारह, प्लस एक से आठ बार में कटेगा और आठ को वन से गुना करेंगे तो आठ, टोटल मिला के कितना हुआ बारह आठ बीस, छः छब्बीस और एक सत्ताईस बटा में आठ। कुल मिलाकर देखा जाए तो यही हम लोगों का दूसरा का आंसर हो गया। उसी तरीके से फ्रेंड आपको क्या करना है, हम लोगों को अब तीसरा सवाल भी पहला का वैसे ही बनाना है। तीसरा सवाल में क्या है, डिवाइडेड बाय, सब डिवाइडेड वैसे ही करना है, डिवाइडेड बाय एक्स।
तो जब x करना है तो हम क्या करेंगे, सिर्फ x का वैल्यू निकाल लेंगे, x बराबर जीरो, जीरो करते हैं तो जहाँ जहाँ x zero है तो नाव अब क्या कर लेंगे, p zero निकाल लीजिएगा आप, और जहाँ जहाँ x था वहाँ पे कर लीजिएगा। उसी तरीके से पहला में बात किया जाए तो पांच क्वेश्चन है। अब पांच क्वेश्चन में पहले जिससे डिवाइड करना होगा उसके बराबर में जीरो रख, रख लेना है। जीरो रख के x का मैं वैल्यू निकालना है और x का वैल्यू निकाल कर और उसमें रखेंगे तो रिमाइंडर हमें मिल जाएगा। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन इसमें भी बोल रहा है कि फाइंड रिमाइंडर, रिमाइंडर निकालना है, रिमाइंडर निकालना है। कब रिमाइंडर निकालना है भाई, तो पी एक्स का वैल्यू दिया है, कितना दिया है, x cube minus x square plus six x minus a, ये पी एक्स का वैल्यू दिया है। और किससे डिवाइडेड करना है, तो divided by, divided by x minus a, इससे डिवाइड करना है। तो हम क्या बोले कि जिससे डिवाइड करना होता है उसको जीरो के इक्वल कीजिए, तो x minus ए बराबर जीरो, इसलिए x बराबर का मान निकालना है। <coughs> माइनस में a है, उधर जाएगा तो किस में है, प्लस में। तो इसलिए अब आप x के जगह पे कितना रखेंगे, a। तो अब लिखिएगा now remainder is equal to, remainder is equal to P A, क्योंकि x का मान कितना आया है a, तो अब जहाँ जहाँ x है वहाँ पे a रखेंगे, तो पी ए बराबर a का क्यू माइनस a तो पहले से है, फिर एक्स स्क्वायर का मतलब a square plus six a, x की जगह पे a रखेंगे माइनस में a। आप देख पा रहे होंगे a का क्यू माइनस ए स्क्वायर है और यहाँ पे a के पावर वन है, तो जब नीचे वाला सेम रहता है ऊपर वाला अलग अलग होता है तो ऐड कर देते हैं, तो a के पावर क्यू प्लस छः ए माइनस ए। आप देख पा रहे होंगे कि एगो ए क्यू प्लस में है एगो माइनस में है, तो कट गया, और कट गया तो यहाँ पे क्या बन रहा है, छः ए में से एक गया तो आंसर हो जाएगा फाइव ए। ठीक है, यानी कि इसका रिमाइंडर कितना बचेगा, फाइव ए। फिर क्या बोल रहा है, चेक वेदर, लास्ट क्वेश्चन है किसका, एक्सरसाइज 2.3 का। ठीक है, तो 2.3 का क्या क्वेश्चन है, check whether seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. क्या बोल रहा है कि क्या फैक्टर है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि गिवन, गिवन पी एक्स का वैल्यू हमें दिया है कितना, three x cube plus seven x, ठीक है। और हमें एक फैक्टर दिया हुआ है, उसको मान ले सकते हैं let g x is equal to कितना, सेवन प्लस थ्री एक्स। बोल रहे हैं कि क्या ये जो सेवन प्लस थ्री एक्स है, three x cube plus seven x का एक फैक्टर है कि नहीं है, इसको हमें क्या करना है, चेकआउट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे उसको चेक करने के लिए हम जी एक्स जिससे डिवाइड करना होता है उसके बराबर जीरो करते हैं। अगर उसको पी एक्स के जगह पे रखेंगे, अगर वो जीरो आ गया तब हमको पता चलेगा, यानी रिमाइंडर कितना आना चाहिए। फैक्टर तभी होता है जब रिमाइंडर जीरो आए। जैसे कि रिमाइंडर हम लोग निकाले ना फाइव, वैसे ही इसका रिमाइंडर कितना आ जाएगा, जब रिमाइंडर जीरो आ जाएगा तभी ना एक फंक्शन या एक पॉलिनोमियल दूसरे पॉलिनोमियल का फैक्टर होता है। लेकिन अब इसका रिमाइंडर आपको चेक कीजिए, अगर रिमाइंडर जीरो आता है तब आप बोल दीजिए कि it is true seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x, ठीक है। तो अब हमको सबसे पहले चेक रिमाइंडर करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पे हमको क्या करना है, we have to check, we have to check seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. क्या इतना का फैक्टर है, ये हमें क्या करना है, चेकआउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, चूँकि जो हमें यहाँ पे वैल्यू दिया है जी एक्स का सेवन प्लस थ्री एक्स, तो इसको आप इक्वल टू करेंगे zero, seven plus three x equal to zero, ठीक है। इसलिए सेवन इधर प्लस में है, उधर जाएगा तो माइनस सेवन, इसलिए एक्स का वैल्यू कितना होगा, माइनस सेवन बाई थ्री। तो एक्स का तो वैल्यू निकल गया माइनस सेवन बाई थ्री। अब जितना एक्स का वैल्यू आता है हम क्या बताएं कि उतना ही पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे p का वैल्यू कितना है, three x plus seven x, three x cube plus seven x. तो जहाँ जहाँ एक्स है उसके जगह पे ये रखेंगे। अगर उतना रखने से अगर हम लोगों का वैल्यू रिमाइंडर जीरो आ जाता है तो हम बोलेंगे कि हम लोगों का जो फैक्टर है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो नाउ अब क्या करेंगे, तो पी एक्स का पी कितना का वैल्यू आया था, एक्स का वैल्यू, तो इसका माइनस सेवन बाई थ्री आया था। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ माइनस सेवन बाई थ्री रखिए। तो थ्री एक्स का क्यूब, तो थ्री इंटू एक्स यानी कि माइनस सेवन बाई थ्री का cube plus seven x, seven into x, x का वैल्यू कितना, तो माइनस सेवन बाई थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे थ्री इंटू माइनस सेवन का क्यूब कितना होता है, तो माइनस में होता है और थ्री फोर्टी थ्री होता है, ठीक है। हाँ थ्री फोर्टी थ्री होता है ना, उनचास सत्तर, तीन हाथ में सौ सत्तर, अट्ठाईस छः चौंतीस, हाँ जी तीन सौ तैंतालीस होता है, ठीक है। बटा में तीन का क्यू कितना होगा, तो तीन का क्यू सत्ताईस, प्लस प्लस नहीं होगा, प्लस माइनस कितना, माइनस सत सत्ते उनचास बटा में तीन। अब देख पा रहे होंगे तीन नौवा सत्ताईस, तो यहाँ पे जो आप आंसर देख रहे हैं नौ और तीन का एलसीएम कितना, नौ, तो यहाँ हो जाएगा माइनस तीन सौ तैंतालीस माइनस तीन त्री के नौ और नौ तीन सत्ताईस, सात हाथ में दो, एक सौ सैंतालीस, ठीक है। और इसको हम लोग माइनस करेंगे तो सात तीन होता है दस के जीरो हाथ में एक और पाँच सौ नब्बे बट्टा में नौ, ये तीन से कटेगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ सत्ताईस, सॉरी नहीं कट पाएगा ना, नहीं कट पाएगा। तो जब नहीं कट पाएगा तो इसका आंसर वैसे ही छोड़ देंगे पाँच माइनस पाँच सौ नब्बे बटा नौ। अब देख पा रहे होंगे हमें रिमाइंडर कितना आना चाहिए था, ज़ीरो, यहाँ रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया। यहाँ पे लिखिएगा here here remainder does not equal to zero, remainder does not equal zero, so यानी कि रिमाइंडर यहाँ पे हम लोगों का ज़ीरो नहीं आया, कितना आया, माइनस पाँच सौ नब्बे बटा नौ आया। इसीलिए हम बोलेंगे कि यहाँ पे जो रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है, so seven plus three x is not a factor of, not a factor of कितना, तो three x cube plus seven x, ठीक है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो हम इसी तरीके से क्वेश्चन को चेकआउट करते हैं, चेक करते हैं कि कौन है, कौन रिमाइंडर नहीं, कौन फैक्टर है, कौन फैक्टर नहीं है। तो अगर हम पहला का क्वेश्चन का बात करें तो पहला में टोटल पाँच सवाल है, जिसमें से हम तीन सवाल बता चुके हैं। तो आपको और दो क्वेश्चन बचा हुआ है, तो बाकी का जो दो क्वेश्चन है मतलब कि चौथा और पांचवा, ये दोनों को आपको होमवर्क के बेसिस पर ट्राई करना है। सबसे पहले x का वैल्यू निकाल लेना है। X का वैल्यू निकालने के बाद आपको px वाले में जो वैल्यू px का दिया हुआ है उसमें आप p उतना का मान रख दीजिए, ठीक है। तो आपको जो आएगा वो हम लोगों का रिमाइंडर हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्यूशन करते हैं। तो आज के क्लास को इतना ही। हम लोग 2.3 के तक की एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लिए हैं। फिर हम लोग अगले क्लास में 2.4 क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखते हैं 2.4 क्वेश्चन में क्या-क्या पढ़ने को मिलता है, उसी हिसाब से हम लोग कुछ पढ़ेंगे, कुछ जानेंगे। फिलहाल आज की क्लास को यहीं तक, धन्यवाद।